Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ फिर से एक बिल्कुल natural hair dye share कर रही हूँ जो बहुत ही सिंपल है और जिसका रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। इसे कैसे यूज़ करना है, क्या क्या डालना है, तो प्लीज़ वीडियो को अच्छी तरह से वॉच करें। चलिए जल्दी से देख लेते हैं सिंपल सी डाई को कैसे बनाएंगे। सबसे पहले लेंगे लोहे की कढ़ाई। लोहे का कोई भी बर्तन लेना ज़रूरी है, आयरन वेसल। उसके बाद डालेंगे इसमें दो चम्मच कलौंजी पाउडर। कलौंजी जिसे हम नाइजीरिया सीड्स भी कहते हैं, ये बालों को जड़ों से काला, लंबा, घना और मजबूत बनाती है। इसका बहुत ही ज़्यादा महत्व है कलौंजी का, खास करके प्री मेच्योर ग्रे हेयर की समस्या को कलौंजी ख़त्म करती है। उसके बाद लेंगे यहाँ पर बीट रूट पाउडर। ठीक है, दो चम्मच मैंने लिया है यहाँ पर कलौंजी पाउडर और लगभग दो चम्मच ही हम लेंगे यहाँ पर बीट रूट पाउडर। अगर आप बीट रूट ले रहे हैं तो उसे अच्छी तरह से ग्रेट करके या ग्राइंड करके एक मीडियम साइज़ की बीट रूट ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है दो चम्मच बीट रूट पाउडर। ठीक है, अब इसमें हम डालेंगे पानी। पानी हमें यहाँ पर डालना है लगभग डेढ़ ग्लास, मतलब तीन कप। मैं कप के हिसाब से बताऊंगी तो तीन कप और ग्लास थोड़ा सा छोटा है तो ग्लास के हिसाब से बताऊंगी तो लगभग डेढ़ ग्लास। उसके बाद यहाँ पर डालेंगे Hibscus फ्लावर्स या फिर एक चम्मच Hibscus पाउडर। Hibscus बालों को एक गहरा कलर देने के साथ साथ बालों के जड़ों को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाता है। जिनके भी बाल ज़्यादा ड्राई और डैमेज है उनके लिए तो Hibscus किसी वरदान से कम नहीं है। इससे नेचुरल कलर्स भी बनाए जाते हैं। मेरे पास यहाँ पर छः से सात फ्लावर थे, मैंने सब ऐड कर दिए हैं। फिर इसे रखेंगे गैस पर। गैस के फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे तब तक बॉईल करेंगे जब तक तीन कप का पानी एक कप लगभग रह जाए। और अब इसमें हम डालेंगे मेन चीज़ जो कि है अखरोट के छिलके, जिसे हम वॉलनट शेल्स भी कहते हैं। ये बालों को नेचुरल तरीके से काला करते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसमें डालेंगे एक मीडियम पोटैटो के छिलके, क्योंकि पोटैटो के छिलके भी बालों को काला करते हैं। जब ये इस तरह अच्छी तरह से बॉयल हो जाए, तीन कप का लगभग एक कप पानी रह जाए, पानी का कलर बिल्कुल ब्लैकिश हो जाए, तो हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। उसके बाद ये ठंडा हो जाए तो हम इसे छान लेंगे अच्छी तरह से, बिल्कुल प्रेस करके छानें, जैसे इस पानी में हमें पूरा बेनिफिट मिले। प्लीज़ वीडियो आगे शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी, अगर वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगे तो सब्सक्राइब करके बेल बटन भी ज़रूर प्रेस करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर शेयर करके एक लाइक भी ज़रूर करें। तो चलिए देखते हैं आगे का प्रोसेस। अब मैंने ली है फिर से वही लोहे की कढ़ाई और मैंने आंवला को रोस्ट करके पाउडर बना के रखा हुआ है। दो चम्मच डालेंगे roasted amla powder, Indian gooseberry powder. ठीक है, उसके बाद डालेंगे दो चम्मच Shikakai पाउडर। Shikakai और आंवला दोनों सदियों से यूज़ होते हैं बालों को काला, लंबा, घना, मजबूत बनाने के लिए। इससे पैक बनाए जाते हैं, इससे शैम्पू बनाए जाते हैं।
उसके बाद इसमें डालेंगे लगभग दो छोटे चम्मच, यहाँ आप डालेंगे कोकोआ पाउडर, यहाँ डालेंगे कॉफ़ी पाउडर। दोनों ही बालों को इंस्टेंट कलर देते हैं। कोकोआ पाउडर जो है वो बालों में ड्राइनेस बिल्कुल नहीं आने देता है, इसलिए मुझे ये ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपके पास हो तो पहले कोकोआ पाउडर डालें दो छोटे चम्मच, अगर ना हो तो दो छोटे चम्मच आपको डालने हैं यहाँ पर कॉफ़ी पाउडर, ठीक है। और उसके बाद जो हमने ये पानी छाना था इसके साथ में मिक्स करके इसका एक पेस्ट बना लेंगे, जैसे हम नॉर्मल हीना का पेस्ट बनाते हैं, और इसे ढक कर छोड़ देंगे ओवरनाइट। इस पानी, ये पानी भी हमें चाहिए, इसे हम रख देंगे, ठीक है। ओवरनाइट रखने के बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा। अब जिन्हें यहाँ पर हीना ऐड करनी है वो हीना ऐड करेंगे, जो हमने पानी रखा था उसके साथ मिक्स करेंगे और फिर से ओवरनाइट रखेंगे तो बेस्ट कलर मिलेगा, एक ब्लैकिश ब्राउन कलर मिलेगा। पर मैं आज हीना ऐड नहीं कर रही हूँ, तो जिन्हें हीना पसंद नहीं है वो इसे इसी तरह ही अपने बिल्कुल साफ बालों पर लगाएंगे, ठीक है। कम से कम साढ़े तीन से चार घंटे रखना है। शावर कैप ज़रूर पहननी है और उसके बाद सिर्फ नॉर्मल पानी से धोना है। आगे मैं बताऊंगी कि जो हमने पानी रखा है, जिन्होंने हीना नहीं डालनी है उसका क्या करना है। उसे हम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि उसमें काफ़ी सारी गुडनेस अभी बाकी है, ठीक है। तो हमारा पैक तो हो गया। अब इस पानी का आपको क्या करना है, इस पानी को थोड़ा सा गर्म कर लें और इसमें डालें अपना ऑयल, ठीक है। जो भी ऑयल आप अपने बालों में लगाते हैं, जब आप हेड वॉश कर लेंगे, मतलब जो हमने पैक लगाया है उसे वॉश कर लेंगे, जब बाल अच्छी तरह से सूख जाएं उसके बाद इस ऑयल, इसमें ऑयल डालकर आप उससे अच्छी तरह से बिल्कुल मसाज करेंगे तो थोड़ा सा कलर भी गहरा हो जाएगा और जल्दी निकलेगा भी नहीं, ठीक है। प्लीज़ इसी तरह ही करें जिस तरह मैंने बताया है और फिर मुझे ज़रूर बताएं कि इसका रिज़ल्ट आपको क्या मिला। और बिल्कुल माइल्ड शैम्पू यूज़ करें। Thanks for watching. चलिए फिर मिलेंगे, बाय।